Hello everyone, welcome to my secret recipe corner. आज हम बनाएँगे जामुन का सिरका। जामुन का सिरका हमारे स्वास्थ्य के लिए काफ़ी लाभदायक माना जाता है। अगर आप डायबिटीज़ से परेशान हैं तो जामुन के सिरके का इस्तेमाल करके आप नेचुरल तरीके से डायबिटीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं और जामुन के सिरके को हम घर पर आसानी से बना सकते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही और वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो चलिए बनाने स्टार्ट करते हैं। जामुन का सिरका बनाने के लिए मैंने दो किलो जामुन को अच्छे से वॉश करके धूप में सुखा लिया है। सुखाने के बाद मैंने इन्हें एक बर्तन में निकाल लिया है। अब हम इन्हें मैश करेंगे। पहले हम हाफ जामुन को मैश करेंगे और हाफ जामुन प्लेट पर निकाल लेंगे। आप इन्हें मैसर की हेल्प से भी मैश कर सकते हैं, लेकिन मैं इन्हें हाथ से मैश करूँगी। हाथ से अच्छे से मैश हो जाते हैं और इनका रस अच्छे से निकल जाएगा। हाथों से मैश करते हुए इनका रस अच्छे से निकाल लें। डायबिटीज़ के रोगियों के लिए जामुन का सिरका बहुत लाभकारी होता है। ये घर पर आसानी से बन जाता है। जामुन का सिरका बच्चों से लेकर बुजुर्ग तक सभी के लिए अच्छा होता है। ये देखिए हमारी जामुन में से रस निकलने लगा है और इनके सीड्स अलग होने लगे हैं। इसी तरह से हम मैश करते हुए इनका सारा रस निकाल लेंगे। ये देखिए हमारी जामुन में से कितना सारा रस निकला है और हमारी जामुन अच्छे से मैश हो चुकी है। सबसे पहले अब हम एक बड़ा भिगोना और एक छन्नी लेंगे। ये छन्नी आसानी से सभी के घर में मिल जाएगी और मैश किए हुए जामुन को इसमें डालकर दबाते हुए इनका सारा रस भिगोने में निकाल लेंगे। ये देखिए हमने दबाते हुए इनका रस निकाल लिया है और बीज ऊपर रह गए हैं। देखिए कितना सारा रस निकला है। और जो हमारे हाफ जामुन बच गए थे उनको भी मैश करके उनका भी रस हम निकाल लेंगे। हमारा सारा रस निकल गया है। अब हम इसे एक बार और साफ कपड़े में छान लेंगे। हमने जामुन के रस को अच्छे से छान लिया है और ये देखिए कितना सारा रस बना है। अब हम इसे एक जार में डालेंगे। सिरके को हमने जार में डाल लिया है। अब हम एक कंटेनर लेंगे, उसमें दो लाल मिर्च डालेंगे, हाफ टी स्पून काला नमक। अब हम जामुन के रस को इस कंटेनर में डाल देंगे।
और इसे पंद्रह दिन के लिए धूप में रखेंगे। और अगर आप इसे जल्दी से तैयार करना चाहते हैं तो अगर आपके पास पुराना सिरका हो, आधा कप सिरका इसमें मिला दीजिए, ये चार पाँच दिन में बनकर तैयार हो जाएगा।